हेलो एवरीवन, आज के is video me hum discuss karenge class 12 की POLITICAL SCIENCE का हमारा 2nd book जो है उसकी 2nd book का chapter नंबर 8, क्षेत्रीय आकांक्षाएँ, REGIONAL ASPIRATIONS। ठीक है, इसको हम फुल chapter को discuss करने वाले हैं is video में, तो हो सकता है वीडियो लंबा हो लेकिन आपको सारे टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वो discuss कर दूंगा मैं यहाँ पे। यहाँ पे हम देखेंगे राइज ऑफ रीजनल पार्टीज़, यानी कि जो क्षेत्रीय पार्टियाँ होती हैं उनका उदय। फिर इसके बाद पंजाब क्राइसिस देखेंगे, पंजाब का जो संकट था। फिर कश्मीर के मुद्दे को देखेंगे और मूवमेंट फॉर द ऑटोनॉमी, यानी कि जो हमारा स्वायत्तता को लेकर जो मांगे चल रही थी, आंदोलन चल रहे थे, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट में हो या फिर किसी अन्य राज्य में, उसको हम यहाँ पे discuss करने वाले हैं। ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए आप, class 12 E S P new group नाम से अपना टेलीग्राम पे ग्रुप है, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ पे जुड़ जाइए, तो आपको जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स होगी वहाँ पे मिल जाया करेगी। मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point। और आपको कुछ पूछना हो, कोई डाउट हो तो आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, टाइम निकाल के आपको रिप्लाई करने का पूरा प्रयास करूँगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, समझते हैं। तो देखिए 1980 का जो दशक था, दशक का मतलब यहाँ पे 10 साल होते हैं। ठीक है, 10 साल कौन से, 1980 के दशक अगर हम बात करेंगे तो इसका मतलब है 1980 से लेकर 1990 तक, यानी ये जो बीच के 10 साल है इसको दशक के रूप में देखा जाएगा। ठीक है, तो 1980 का जो दशक था इसको स्वायत्तता की मांग का दशक कहा जाता है। अब यहाँ पे स्वायत्तता से क्या मतलब है? स्वायत्तता का मतलब यहाँ पे है कि देखो विभिन्न राज्यों से लोगों की जो क्षेत्रीय आकांक्षाएं होती हैं, उनकी जो, उनको जो ज़रूरतें या जो भी चीज़ें महसूस होती हैं उसके लिए वो आंदोलन करते हैं, उसको हम स्वायत्तता की मांग के रूप में देख सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आ, आप देखोगे कि जो नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य थे वहाँ पे जनजातियाँ रहती थी और उन जनजातियों ने अपनी जनजाति के आधार पे अलग राज्य की मांग करी थी, तो एक तरह से ये भी स्वायत्तता की मांग ही हो जाती है। ठीक है, तो आगे chapter को जब पढ़ोगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि स्वायत्तता क्या है और इसके क्या फ़ायदे क्या नुकसान है, वो सब कुछ आगे discuss करने वाले हैं। इन 10 सालों में देश के कई हिस्सों में स्वायत्तता की मांग उठी, कई बार संवैधानिक हदों को पार किया गया। अब संवैधानिक हदों को पार करने का मतलब है कि कानून का उल्लंघन कर देना, यानी संविधान के परे चले जाना। ठीक है, संवैधानिक हदों को पार करने का मतलब है जैसे कि देखो लोगों ने क्या करा, अपनी मांगों को मनवाने के लिए हथियार उठा लिए। जब लोग हथियार उठा लें, हिंसा करने लग जाएं, दंगे करने लग जाएं, सशस्त्र अभियान चला दें, तो ऐसे में इसको संवैधानिक हदों को पार करना कहते हैं, यानी कि कानून के दायरे से बढ़कर आगे चले गए हैं। इसमें जब ये हथियार उठाए गए तो भाई हजारों लोगों की जान भी चली गई। इन संघर्षों को, ये जो संघर्ष चल रहे थे उसको रोकने के लिए, उस पर विराम लगाने के लिए सरकार ने क्या रास्ता अपनाया, सरकार ने बातचीत का रास्ता अपनाया। ठीक है, सरकार ने प्रयास किया कि जो विवाद हुए हैं, जो भी मतलब जनता जिन चीज़ों को लेकर भी आंदोलन कर रही है, विवाद हो रहा है, जो भी मुद्दे हैं उसको संविधान के दायरे में ही निपटा लें, यानी सब आपस में बैठकर बातचीत के जरिए पॉलिसी बनाकर संवैधानिक दायरे में रहकर उनकी समस्याओं को सुलझाते हैं, ऐसा सरकार ने चाहा।
भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे विविधता बहुत है, ये बिल्कुल सही है। देखिए भारत में क्या है, वैरायटी बहुत ज़्यादा है। विविधता से अभिप्राय है कि आपको पता है कि हमारे देश में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, तो विभिन्न धार्मिक उनका कल्चर हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप देखोगे तो धर्म को लेकर विविधता मिलेगी, अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग हैं। फिर जातियों को देखकर देखोगे आपको वहाँ पे विविधता दिखाई देगी, अलग-अलग जातियों के लोग रहते हैं और बहुत सारी जातियाँ हैं, ठीक है। फिर लोगों के रंग रूप जो देखोगे तो वो आपको अलग मिलेगा। साउथ में जाते हो तो आपको जो लोग हैं वो आपको अलग रंग रूप के दिखते हैं, नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो आपको अलग तरीके के दिखेंगे। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से यहाँ पे वैरायटी बहुत है, धर्म को लेके, जाति को लेके, रंग रूप को लेकर, संस्कृति, कल्चर देखोगे आप अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा। और भाषाएं तो भारत में बहुत सारी बोली जाती है। नॉर्थ ईस्ट में अगर आप जाओगे तो वहाँ पे अलग भाषाएं बोली जाती है, साउथ में जाओगे तो आपको तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, ठीक है, गुज कोंकणी, कई तरह की तमिल, कई तरह की भाषाएं देखने को मिलेगी। नॉर्थ नॉर्थ में जाओगे तो आपको हिंदी और अन्य भाषाएं देखने को मिलेगी। तो भाषा को लेकर भी विविधता बहुत ज़्यादा है भारत में। रीति रिवाज, प्रथाएं, लोगों का नजरिया, दृष्टिकोण सब कुछ अलग है। तो इस तरीके से देखें तो भारत जो है एक बहुत ज़्यादा विविधता वाला देश है। अब जब इतनी ज़्यादा विविधता होती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं अलगाववाद की भी भावना पनपती है, ठीक है। क्षेत्रवाद और क्षेत्रीय आकांक्षा उठना बिल्कुल लाजमी है, बिल्कुल मतलब जायज़ है कि ऐसा होता ही है, ठीक है। तो यही पूरे chapter में हम यही पढ़ने वाले हैं कि अलगाववाद, क्षेत्रवाद, क्षेत्रीय आकांक्षाएं, इसको समझेंगे। भारत सरकार का जो नजरिया था वो इनको लेकर बहुत अच्छा था। सरकार ने क्षेत्रीय आकांक्षाओं का सम्मान दिया, ठीक है। जो भी मतलब मांगे उठी राज्यों से, सरकार ने उनको बातचीत के जरिए सुलझाया, उनकी समस्याओं को सुलझाने का पूरा प्रयास किया। क्षेत्रीयता और क्षेत्रवाद को बातचीत के जरिए सुलझाने का प्रयास किया। अब यहाँ पे क्षेत्रवाद कई बार शब्द आ रहा है तो इसका मतलब क्या होता है? देखिए क्षेत्रवाद का मतलब ये होता है कि जब हम अपने क्षेत्र के लिए ही बात करें, केवल अपने क्षेत्र को ही महत्व दें, तो ये कहीं ना कहीं क्षेत्रीयता और क्षेत्रवाद की भावना आ जाती है। जैसे कि मान लो नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं, वो नॉर्थ ईस्ट में जो उनका राज्य है, मान लो मिजोरम के लोग हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, ठीक है, मान लो मिजोरम के लोग हैं, वो केवल मिजोरम की ही बात करें तो ऐसे में यही क्षेत्रवाद हो जाता है, ठीक है। जबकि हमें केवल क्षेत्रवाद की भावना नहीं, हमारे अंदर राष्ट्रवाद की भावना होनी चाहिए, यानी पूरे देश की बात करनी चाहिए। हमें ये नहीं बोलना चाहिए कि केवल मिजोरम का, आप मिजोरम में रहने वाले हो तो आप बोलो कि मिजोरम का ही विकास होना चाहिए, नहीं, आपको ये बोलना है कि पूरे भारत का विकास हो। कोई बिहार का रहने वाला हो तो वो ये ना बोले कि केवल बिहार का विकास हो, वो बोले पूरी पूरे देश का विकास होना चाहिए, ठीक है। हमारे अंदर ऐसी भावना होनी चाहिए। लेकिन इस समय क्या था कि कुछ लोगों में क्षेत्रवाद की भावना पनप रही थी, वो अपने क्षेत्र विशेष पे ही ज़्यादा ध्यान दे रहे थे। तो इन समस्याओं को सुलझाने के लिए सरकार ने प्रयास किया।
भारत में इतनी ज़्यादा विविधता है, इस, इसके बाद भी राष्ट्रवाद की भावनाएं लोगों में है। देखो राष्ट्रवाद की जो भावना होती है ना, वो लोगों को विविधता होने के बाद भी एक कर देती है। जैसे कि देखो भारत में कई सारे धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, उनकी जातियाँ देखोगे अलग अलग जातियों के लोग रहते हैं, रंग रूप अलग है। नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो उनका कल्चर भी आपको अलग मिलेगा, नॉर्थ इंडिया में जाओगे अलग मिलेगा, साउथ इंडिया में जाओगे अलग मिलेगा। तो इतनी ज़्यादा विविधता होने के बाद भी कहीं ना कहीं राष्ट्रवाद जो है, देश के प्रति प्रेम की भावना जो है, वो कहीं ना कहीं सभी को धर्म, जाति, रंग रूप, सारे कल्चर वगैरह ये सब कुछ भुला के देश के प्रति प्रेम की भावना को रखते हुए एकजुट कर देती है, ठीक है। तो राष्ट्रवाद आप समझ रहे होंगे राष्ट्रवाद क्या है, यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। तो ये पूरा इंट्रोडक्शन है कि हमें बेसिक इतना तो समझ में आना ही चाहिए। आगे के टॉपिक जो है बहुत ही आसान है, आराम से आप समझ जाओगे, ठीक है। अब आप देखो कि क्षेत्रीयता के प्रमुख कारण क्या है, ये जो क्षेत्रवाद की भावना हमारे अंदर आ जाती है इसके कारण क्या है। तो इसमें आ जाता है धार्मिक विभिन्नता, कहीं ना कहीं धर्म को लेकर धार्मिक विभिन्नता देखने को मिलती है, इसकी वजह से भी ऐसी भावना आती है। सांस्कृतिक विभिन्नता के कारण भी क्षेत्रीयता की भावना आने लग जाती है। भौगोलिक भिन्नता, राजनीतिक स्वार्थ, असंतुलित विकास और क्षेत्रीय राजनीतिक दल, इन सब के कारण कहीं ना कहीं ये ऐसी भावना लोगों के मन में आती है, ठीक है। राष्ट्रवाद जो है वो जनता के बीच एकता बनाए रखता है। यूरोप में सांस्कृतिक विविधता को राष्ट्र के लिए खतरे के रूप में देखा जाता है। अब देखिए ये भारत का जो दृष्टिकोण है उससे बिल्कुल अलग है यूरोप का दृष्टिकोण। यूरोप के लोग जो है वो सांस्कृतिक विविधता को राष्ट्र के लिए खतरे के रूप में देखते हैं, ठीक है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं देखा जाता। भारत में इतनी ज़्यादा विविधता है लेकिन फिर भी सबका सम्मान किया जाता है, ठीक है। तो भारत सरकार का नज़रिया जो है वो यूरोप से बिल्कुल अलग है और हम सांस्कृतिक विविधता को खतरा नहीं मानते हैं। भारत में विविधता के सवाल पर लोकतांत्रिक दृष्टिकोण अपनाया गया, ठीक है। जब भी मतलब डिमांड आई तो उसके लिए सरकार ने लोकतांत्रिक तरीके से उसका सुलझाने का प्रयास किया था। लोकतंत्र में क्षेत्रीय आकांक्षाओं के राजनीतिक अभिव्यक्ति की अनुमति होती है कि जो भी आ, लोग हैं, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट में रहते हों, चाहे नॉर्थ में रहते हों, चाहे कहीं भी रहते हों, वो अपनी राजनीतिक अभिव्यक्ति, जो भी उनकी आकांक्षाएं हैं वो अभिव्यक्त कर सकते हैं, ठीक है, अनुमति होती है। यहाँ आज़ादी है कि कोई दल क्षेत्रीय समस्या को आधार बनाकर लोगों की भावनाओं की नुमाइंदगी कर सकता है। कोई राजनीतिक पार्टी किसी क्षेत्रीय समस्या को उठाकर, ठीक है, क्षेत्रीय पार्टी यानी लोकल पार्टी बनाकर वहाँ की जनता की समस्या की नुमाइंदगी कर सकता है। ये पूरा अधिकार हमारा संविधान देता है। क्षेत्रीय मुद्दे समस्या के प्रति सरकार जो है वो नीति निर्माण पर विशेष ध्यान देती है, ठीक है। सरकार ऐसी पॉलिसी बनाती है जिससे कि जो भी क्षेत्रीय समस्या है उसको निपटाया जा सके। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि राष्ट्रीय एकता की राह में क्षेत्रीय आकांक्षा भारी पड़े। ये आपको आगे एग्जाम्पल में आपको दिखेगा, जहाँ पे जैसे मिजोरम में दंगे होने लगे और और भी कई जगह पे मतलब ये दंगे देखने को मिले। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि क्षेत्रीय आकांक्षा जो है वो भारी पड़ जाती है एकता की राह में, तो ऐसी समस्या भी आ जाती है। ऐसे में क्या है, सरकार को बहुत सोच समझ के फैसला लेना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में सरकार क्या करती है, बहुत सोच समझ कर फैसला लेती है।
तो ये तो था इंट्रोडक्शन, पूरे chapter का शॉर्ट में इंट्रोडक्शन। अब पढ़ेंगे एक एक टॉपिक को बिल्कुल डीप discuss करते हुए, ठीक है। तो अब बात करते हैं तनाव के दायरे के बारे में। तो आज़ादी के बाद भारत के सामने कुछ समस्या थी। अब यहाँ पे बात कर रहा हूँ मैं, थोड़ा और बैकग्राउंड में जाऊँ, उन्नीस सौ सैंतालीस के जस्ट बाद क्या समस्या आई। आपने chapter वन पढ़ा है, chapter वन में आपने समझा है, आपने क्या देखा कि जैसे ही आज़ादी देश को मिलती है, देश का बंटवारा हो जाता है, विभाजन, और विभाजन के कारण क्या होता है, विस्थापन होता है, यानी लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है। फिर देसी रियासतों की समस्या आ जाती है। तो इस तरीके की समस्या तो हमने आज़ादी के तुरंत बाद ही देख ली थी, लेकिन उसके कुछ कुछ वर्षों के बाद 1980 के दशक तक आते आते ये जो chapter है ये क्षेत्रीय आकांक्षा वाला, क्षेत्रीय आकांक्षाएं भी सामने आने लगी, ठीक है। उसको अभी हम आगे discuss karenge. देखिए, जो देश और विदेश के जो पर्यवेक्षक हैं, जो एक्सपर्ट लोग हैं, वो ये मानते हैं कि भारत जो है वो ज़्यादा दिनों तक एक राष्ट्र के रूप में नहीं रह पाएगा। उनको लगता था कि भारत इतना बड़ा देश है, इतनी ज़्यादा यहाँ पे वैरायटी है, ऐसे में कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो अनबन होएगी, कभी ना कभी तो लड़ाई झगड़ा दंगा होगा, तो ज़्यादा समय तक ये एक नहीं रह पाएंगे, ऐसा विदेशी जो एक्सपर्ट थे वो मानते थे। लेकिन उसके बाद भी, ठीक है, उसके बाद भी भारत जो देश है वो टूटा नहीं, वो वैसा का वैसा बना है। और जम्मू कश्मीर का मामला भी कुछ समय के बाद सामने आ गया था। कश्मीर जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में हमेशा से विवाद का मुद्दा रहा है। कश्मीर के लोगों की आकांक्षाएं सामने आई, उस उसमें भी कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी जब कश्मीर वाला टॉपिक पढ़ेंगे। कश्मीर में अलगाववादी समूह भी हैं जो अलगाव की भावना रखते हैं। फिर नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं वो भी भारत के अंग होने पे असहमति है। नागालैंड, मिजोरम, यहाँ पे भी अलगाववाद की मांग उठी थी। तो ये पूरा शॉर्ट में है कि ये सारे के सारे टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। कश्मीर को पढ़ेंगे, नॉर्थ ईस्ट को पढ़ेंगे, नागालैंड के समझेंगे, मिजोरम को समझेंगे, ठीक है, ये सारे टॉपिक समझेंगे। और दक्षिण भारत में देखिए, साउथ में भी हुआ। दक्षिण भारत में क्या है, जो तमिलनाडु है, यहाँ पे हिंदी भाषा का विरोध किया गया क्योंकि ये तमिल को ज़्यादा महत्व देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं क्षेत्रीय आकांक्षाएं देखने को मिलती हैं। अब बात करते हैं टॉपिक कश्मीर के बारे में, ठीक है। कश्मीर के बारे में इंपॉर्टेंट है, कुछ नया भी आया है आपके syllabus में, वो भी आपको समझना है। तो देखिए, जम्मू कश्मीर को पहले समझते हैं। पहले क्या होता था, आ, हम जब भी कश्मीर की बात करते हैं तो हम लद्दाख को इग्नोर कर देते थे, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर जब भी हम पढ़ेंगे तो उसमें जम्मू कश्मीर लद्दाख तीनों को ध्यान में रख के पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ कि जम्मू कश्मीर की हिंसा में अनेक लोगों की जान गई, कई परिवार जो थे वो विस्थापित हो गए थे। जम्मू और कश्मीर में तीन राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र शामिल है, वो ये हैं तीनों क्षेत्र। कश्मीर में मुस्लिम, हिंदू, सिख कई धर्म के लोग रहते हैं। लद्दाख की बात करें तो यहाँ पे बौद्ध और मुस्लिम जो है वो ज़्यादा संख्या में रहते हैं। कश्मीर के लोग जो हैं वो अपने आप को सबसे पहले कश्मीरी मानते हैं और उसके बाद ही कुछ मानते हैं। इन्होंने भी स्वायत्तता का मसला जो है हमेशा से इनके लिए महत्वपूर्ण रहा है, हमेशा से इनकी कुछ ना कुछ मांगे रहती हैं।
तो कश्मीर की समस्या देखते हैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाके कि क्या समस्याएं थी। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर जो था एक रियासत होता था, ठीक है। इसमें क्या था, इसके जो शासक थे वो हिंदू थे, इनका नाम था हरि सिंह, ये शासक होते थे यहाँ के। तो हरि सिंह जो थे ये भारत में शामिल नहीं होना चाहते थे, ये कश्मीर को स्वतंत्र रखना चाहते थे। पाकिस्तान को ऐसा लगता था कि कश्मीर में मुस्लिम आबादी काफ़ी ज़्यादा है, तो ऐसे में जो मुस्लिम है वो पाकिस्तान का साथ देंगे, ऐसा पाकिस्तान को लगता था। तो जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान में शामिल हो जाएगा, ऐसा ऐसा किसको लग रहा था? पाकिस्तान को। लेकिन यहाँ के लोग खुद को कश्मीरी मानते हैं। शेख अब्दुल्ला के नेतृत्व में आंदोलन चला। शेख चाहते थे कि राजा जो है वो पद छोड़ दें और नेशनल कॉन्फ्रेंस इनकी पार्टी थी, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस जो थी वो कांग्रेस के साथ इनका गठबंधन भी रहा है। नेहरू और शेख जो थे वो दोस्त भी थे। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या होता है, पाकिस्तान जो से घुसपैठी जो है वो कश्मीर में कब्जा करने के लिए भेजा जाता है, क्योंकि पाकिस्तान को ऐसा लगता था कि पाकिस्तान में आ, मुस्लिम जो वहाँ के वो पाकिस्तान का सपोर्ट करेंगे, ये सोच के उन्होंने वहाँ पे घुसपैठी भेज दिए। कश्मीर के जो महाराजा थे हरि सिंह, उन्होंने भारतीय सेना से मदद मांगी, सेना ने उनकी मदद की और कश्मीर को भारत में मिलाने का विलय पत्र जो है उस पर हस्ताक्षर करवा लिया। इस तरीके से कश्मीर भारत में मिला लिया गया, ठीक है। और ये भी कहा गया कि जब स्थिति जो है वो नॉर्मल हो जाएगी तो जनमत संग्रह भी करा लेंगे, जनता से भी पूछ लेंगे क्या चाहते हैं। मार्च 1948 में शेख अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के प्रधानमंत्री बने। अब देखिए वहाँ पे राष्ट्रपति की तरह जो पद होता था उसको प्रधानमंत्री के नाम से जाना जाता है, ठीक है, कश्मीर में उस समय में। तो ये वहाँ के प्रधानमंत्री बने। प्रधानमंत्री को आप सीएम के रूप में ही देख सकते हैं। भारत कश्मीर की स्वायत्तता बनाए रखने को तैयार हो गया। भारत ने आर्टिकल 370 के तहत उनको विशेष राज्य का दर्जा भी दे दिया और विशेष अधिकार भी दे दिए, ठीक है। इस राज्य का एक अलग संविधान था, अलग झंडा था। फिर 2019 में क्या होता है, जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को जो हमारी एनडीए की गवर्नमेंट है ये इसको ख़त्म कर देती है, ठीक है, हटा देती है। इसका इसका विशेष राज्य का दर्जा जो था वो भी ख़त्म कर दिया जाता है, उसको नॉर्मल जैसे राज्य होते हैं उसकी तरह बना दिया जाता है। लद्दाख को क्या करते हैं, ये केंद्र शासित प्रदेश बना देते हैं और जम्मू कश्मीर को एक अलग विधानसभा वाला केंद्र शासित प्रदेश बना देते हैं, ठीक है, एक राज्य बना देते हैं। तो इस तरीके से कश्मीर में पूरा बैकग्राउंड से समझाए कि शुरू में क्या था और धीरे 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 क्या होता गया। तो कश्मीर वाला टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब यहाँ पे समझिए, ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ से आपके पेपर में क्वेश्चन आएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें दो चीज़ें नई हुई है। एक तो आर्टिकल 370 जो है वो हटा दिया गया है, दूसरा जो आर्टिकल 35 ए जो है इसको हटा दिया गया है। तो इसलिए ये टॉपिक आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। तो समझिए, जब कश्मीर का भारतीय संघ में एकीकरण कर दिया गया था, यानी इसको मिला दिया गया था, तो इसके साथ ही कश्मीर जो है एक ज्वलंत मुद्दा बना रहा हमेशा भारत की राजनीति।
समस्या जटिल तब हो जाती है जब आर्टिकल 370 और 35 ए के माध्यम से संविधान में एक विशेष स्थान जो इसको दिया गया था, ठीक है, अनुच्छेद 370 ने इसे एक अलग संविधान, एक अलग संविधान सभा, एक अलग झंडा और मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री के रूप में और राज्यपाल जो है उसको सदर है रियासत के रूप में एक पूरा अलग सिस्टम था कश्मीर में जब ये आर्टिकल 370 और 35 ए होता था, ठीक है, हटाए जाने से पहले बिल्कुल अलग, उनका संविधान अलग होगा, उनका झंडा अलग होगा, उनका प्रधानमंत्री का पद अलग होगा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये जो चीज़ें थी ये कहीं ना कहीं एक जटिल समस्या बना देती है कश्मीर को लेकर। कश्मीर पूरी तरीके से भारत से जुड़ा हुआ नहीं था। यहाँ पे राज्य में संपत्ति को कोई खरीद भी नहीं सकता था। जैसे अगर पहले आर्टिकल 370 खत्म होने से पहले की बात बताएँ, कोई व्यक्ति जैसे मान लो देश में कहीं और रहता है, वो चाहे कि कश्मीर में ज़मीन खरीद ले तो पॉसिबल नहीं था, कानून उसकी इजाज़त नहीं देता था, ठीक है। तो ये सारी समस्याएँ चली आ रही थी। जम्मू कश्मीर राज्य की विशेष स्थिति को एक निशान एक प्रधान प्रसार करते हुए राजनीतिक क्षेत्र में आर्टिकल जो 370 और 35 ए है इसको हटा दिया गया। यानी जो बीजेपी का एजेंडा था वो स्टार्टिंग से ही था कि हम एक देश में दो झंडे और दो विधान नहीं चल सकते, ठीक है, पूरे देश के लिए एक ही संविधान होगा, एक ही झंडा होगा, ये पहले से क्लियर था। तो इन, इसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने 370 जो था और 35 ए जो था इसको हटा दिया। और 5 अगस्त उन्नीस सौ, सॉरी, 2019 को कश्मीर में धारा 370 और 35 ए का उन्मूलन के लिए राज्यसभा में और जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक प्रस्तुत किया गया। फिर लोकसभा में इसको 6 अगस्त 2019 को पारित किया गया। बाद में राष्ट्रपति ने इस पर सिग्नेचर कर दिया, अपनी स्वीकृति दे दी। इसके बाद आर्टिकल 370 और 35 ए को हटा दिया गया, ठीक है। और जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और जम्मू कश्मीर के रूप में बांट दिया गया। लद्दाख को बिल्कुल अलग कर दिया गया। लद्दाख को इसलिए अलग किया गया क्योंकि जम्मू कश्मीर में लद्दाख को हमेशा से इग्नोर किया जाता था। जो ज़्यादा महत्व था वो कहीं ना कहीं कश्मीर और जम्मू को ही मिलता था, लद्दाख को नहीं दिया जाता था। इसीलिए लद्दाख की पहले से मांग थी कि हमको यूटी बना दो, यानी यूनियन टेरिटरी एक अलग कर दो, ये इनकी ये मांग रहती थी, तो इनकी मांग को मान लिया गया, ठीक है। तो ये परिवर्तन हुआ। ये जो टॉपिक है ये इसमें कुछ नई चीज़ें हैं जो कि आपको NCERT के अंदर नहीं मिलेगी, तो आपको ये बिल्कुल याद रखना है अच्छे तरीके से, ठीक है, बिल्कुल याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन आपके पेपर में यहाँ से आएंगे। तो यहाँ से कश्मीर वाला टॉपिक हमारा खत्म हो जाता है। नेक्स्ट है पंजाब। पंजाब भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर में कई बार पूछते हैं यहाँ से। तो चलिए पंजाब को समझते हैं। पंजाब एक बड़ा सा राज्य होता था, ठीक है। इसमें से बड़े राज्य में कुछ हिस्सा पाकिस्तान में भी चला गया, ये भी याद रखना बंटवारे के बाद, ठीक है। उसके बाद पंजाब को ही टुकड़े करके उसमें से हरियाणा और हिमाचल बनाया गया था, ठीक है। तो पंजाब पहले बहुत बड़ा राज्य होता था, हरियाणा हिमाचल उसी में होता था, और प्लस में जो पाकिस्तान में एरिया गया है वो भी होता था, बहुत बड़ा राज्य होता था पहले पंजाब। बाद में इसमें से कई टुकड़े बने, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ज़्यादातर हम ये सोचते हैं कि पंजाब से हरियाणा को अलग कर दिया गया, लेकिन हिमाचल प्रदेश भी है, ये भी याद रखना है। हो सकता है आपसे वन मार्क्स में एमसीक्यू में कहीं पूछ ले। इसके बाद देखो, पंजाब में 1966 में राज्य पुनर्गठन हुआ था, ये जो सिस्टम हुआ था ये अलग हुए थे, 1966 में हुए। पंजाब में 1920 के दशक में अकाली दल नाम की एक पार्टी थी, उसका गठन हुआ था, और इस अकाली दल ने पंजाब सूबे के गठन के लिए आंदोलन चलाया था। ये अलग से पंजाब की मांग कर रहे थे, ठीक है। और पंजाबी भाषी सूबे के लिए इन्होंने मांग करी थी, क्योंकि पंजाबी भाषी जो सूबा है यहाँ पे सिख जो थे वो काफ़ी ज़्यादा संख्या में थी। अब बात करते हैं राजनीतिक संदर्भ में। अकाली दल जो है इसने पंजाब में सरकार बनाई थी। कब बनाई थी? 1967 में और 1977 में। और ये दोनों बार की सरकार जो थी ये गठबंधन की सरकार थी। गठबंधन में कौन थी इनके साथ? कांग्रेस थी, ठीक है। केंद्र सरकार ने अकाली दल की सरकार को कार्यकाल से पहले बर्खास्त कर दिया, सस्पेंड कर दिया। अकाली दल को हिंदुओं का कम समर्थन प्राप्त था, क्योंकि ज़्यादातर जो अकाली दल को सपोर्ट करते थे वो सिख समुदाय से थे, ठीक है। और सिख समुदाय में भी कुछ जाति और वर्ग जो थे वो बटे हुए होते थे, तो कांग्रेस को अकालियों से ज़्यादा समर्थन प्राप्त था। कांग्रेस को अकाली जो अकाली दल जो है इससे ज़्यादा समर्थन कांग्रेस को मिलता था जनता से, ठीक है। तो 1970 में अकालियों के एक तबके ने पंजाब के लिए स्वायत्तता की मांग कर दी, ठीक है, कुछ विशेष अधिकार, कुछ विशेष राज्य का दर्जा, कुछ इस प्रकार से। तो देखते हैं क्या होता है। फिर आनंदपुर साहिब जो प्रस्ताव होता है यहाँ पे ये मांगे रखी जाती है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको आपको बिल्कुल याद करना है। तो 1973 में आनंदपुर साहिब जो प्रस्ताव है इसको समझिए। इसमें क्या है, इसमें क्षेत्रीय स्वायत्तता की मांग उठी थी। इसमें केंद्र और राज्य के जो संबंध होते हैं उसको दोबारा से परिभाषित करने की मांग उठाई गई थी, ठीक है। इसमें सिखों के वर्चस्व का ऐलान कर दिया गया था, और इसमें सिखों के वर्चस्व का जब ऐलान किया गया तो इसको एक अलग नज़रिए से भी देखा गया। ये भी देखा गया कि इसको अलग सिख राष्ट्र की मांग के रूप में देखा जाता है कि कुछ सिखों ने अलग से एक सिख देश की मांग कर दी थी, ठीक है। इस प्रस्ताव का सिख समुदाय पे असर कम था, क्योंकि ज़्यादातर जो सिख थे वो इसको सपोर्ट नहीं करते थे। 1980 में अकाली दल की सरकार जो थी वो उसको सस्पेंड कर दिया जाता है। अकाली दल ने पंजाब और पड़ोसी राज्यों के बीच में पानी बंटवारा जो था, नदी जल बंटवारे का मुद्दा, उसके लिए भी आंदोलन चलाया था। और कुछ ने भारत से अलग होकर एक अलग देश यानी खालिस्तान बनाने का भी डिमांड रख दी थी। तो इसलिए इसको ज़्यादातर जो सिख थे वो सपोर्ट नहीं करते थे इस मुद्दे को, ठीक है, कुछ ही सपोर्ट करते थे, यानी इसके सपोर्टर काफ़ी कम थे, इसीलिए अकाली दल को ज़्यादा वैल्यू नहीं थी, कांग्रेस को ज़्यादा महत्व दिया जाता था, ठीक है।
आगे देखो, पंजाब में हिंसा का चक्र कैसे होता है। आंदोलन जो इन्होंने करा था, ये जो आंदोलन आप पढ़ रहे हैं, ये आंदोलन धीरे धीरे क्या हो जाता है, विद्रोह के रूप में बदल जाता है और ये सशस्त्र विद्रोह यानी कि इसमें लड़ाई झगड़ा दंगा हो जाता है। उग्रवादी जो लोग थे इन्होंने क्या करा, अमृतसर में जो गोल्डन टेम्पल है, जो स्वर्ण मंदिर है, उसको अपना हेडक्वार्टर बना लिया, उसको कब्जे में ले लिया था, उसको अपना हेडक्वार्टर बना लिया था, ठीक है। और स्वर्ण मंदिर एक हथियारबंद किले के रूप में बदल दिया था। फिर सरकार ने जून उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में काफ़ी पूछा जाता है, याद रखना बिल्कुल ऑपरेशन ब्लू स्टार, यानी सरकार ने जो स्वर्ण मंदिर है उसको आज़ाद कराने के लिए इनसे ये ऑपरेशन चलाया था। सरकार ने उग्रवादियों को भगा दिया, ठीक है, कामयाब हुई, लेकिन उसमें कुछ नुकसान हो जाता है स्वर्ण मंदिर को। ये जो गोल्डन टेम्पल है इसको कहीं ना कहीं कुछ नुकसान हो जाता है, जिसकी वजह से सिख लोग जो थे वो नाराज हो जाते हैं, ठीक है। जो सिख थे उन्होंने इसको अपने धार्मिक विश्वास पे हमला मान लिया, उन्हें लगा कि सरकार ने उनके धार्मिक आस्था को चोट पहुंचा दी है, ठीक है। सिख इस बात से नाराज थे कि उनकी धार्मिक भावनाएं जो थी वो आहत हो गई थी। इसी का बदला लेने के लिए, जो ऑपरेशन ब्लू स्टार था उसका बदला लेने के लिए 31 अक्टूबर को इंदिरा गांधी को उन्हीं के दो जो बॉडीगार्ड होते हैं, ठीक है, उनके द्वारा गोली मारकर उनकी हत्या कर दी जाती है। जब इंदिरा गांधी को उनके बॉडीगार्ड जो कि सिख थे मार देते हैं, उसके बाद देश में दंगे हो जाते हैं, क्योंकि ये ऑपरेशन ब्लू स्टार का बदला माना जाता है। तो ऐसे में पूरा देश शोक में डूब जाता है। दिल्ली और उत्तर भारत के राज्यों में हिंसा होने लग जाती है। सिख जो थे उनको ढूंढ ढूंढ कर मारा जाता है, जहाँ पे भी सिख मिलते हैं उनको मार काट दिया जाता है, ठीक है, दंगे हो जाते हैं। देश के अन्य हिस्सों में भी सिख जो थे वो मारे गए। 2005 में संसद में जो मनमोहन सिंह है इन्होंने इस घटना पे अफसोस जताया था, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो हो गया यहाँ पे दंगे, अब शांति की ओर समझते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे शांति लाने का प्रयास किया गया। उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव के बाद सत्ता में जब इंदिरा गांधी मर जाती हैं तो उनके बाद उनके बेटे आते हैं राजीव गांधी, ये प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। राजीव गांधी जो थे इन्होंने नरमपंथी जो थे, जो भी मतलब अकाली दल से संबंधित थे, इनसे एक समझौता करने की बात करते हैं। ये उन्नीस सौ पचासी में एक समझौता करते हैं जो कि होता है अकाली दल के अध्यक्ष होते हैं हरचंद सिंह लोंगोवाल वर्सेस कांग्रेस के राजीव गांधी, यानी कि राजीव गांधी वर्सेस हरचंद सिंह लोंगोवाल। इसको लोंगोवाल समझौता भी कहते हैं, ठीक है, पंजाब समझौते के रूप में भी देखते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, पेपर में बहुत ज़्यादा आता है। इस समझौते में क्या क्या बातें होती है, क्या क्या मांग होती है, इसको समझिए। इसमें कुछ ऐसी बातें की जाती है कि चंडीगढ़ जो है वो पंजाब को दे दिया जाएगा। पंजाब हरियाणा के बीच में जो सीमा विवाद है उसके लिए एक आयोग बना दिया जाएगा। पंजाब हरियाणा और राजस्थान के बीच में जो नदी जल बंटवारे को लेकर विवाद है उसके लिए एक ट्रिब्यूनल बिठा दिया जाएगा, ठीक है। उग्रवाद से जो प्रभावित लोग हैं, जिनके जिनके घर में लोगों की जानें चली गई है, जो मर गए हैं, जिनको नुकसान उठाना पड़ा है, उनको मुआवजा दे दिया जाएगा।
पंजाब में विशेष सुरक्षा बल जो अधिनियम लगा रखा था, इस कानून, इसको भी वापस ले लिया जाएगा, ठीक है, वहाँ पे लोगों को कहीं ना कहीं आज़ादी मिल जाएगी। तो ये कुछ समझौते में बातें हुई थी। हालांकि ये समझौते में ये बातें हुई, लेकिन पूरी तरीके से धरातल पे उतारी नहीं गई, ठीक है। समझौते के बाद भी अमन शांति यहाँ पे कायम नहीं हो पाई। लगभग दस साल तक हिंसा चलती रही। अकाली दल जो था वो धीरे धीरे बिखर गया। उन्नीस सौ बानवे में पंजाब में चुनाव हुए, माहौल बहुत बेकार था, इसीलिए 24 प्रतिशत लोगों ने वोट दिया। देखो, मात्र 24 प्रतिशत लोग ने वोट दिया। तो ये समझ लीजिए अगर 100 लोग चुना, 100 लोगों का वोट है तो उसमें से केवल 24 लोग ही वोट देने जा रहे हैं, इतना कम मतलब वोटिंग हुई। उग्रवाद को सेना ने दबाया, लेकिन जनता ने अन, अनगिनत दुख जो थे यहाँ पे उठाए थे, बहुत ज़्यादा मतलब उन्होंने समस्या देखी थी। 1990 के दशक के मध्यवर्ती वर्षों में, लगभग लगभग बात है उन्नीस सौ पंचानवे की, तो उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास पंजाब में शांति बहाल हुई और माहौल जो था वो धीरे धीरे ठीक होना शुरू हुआ। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में चुनाव में अकाली दल बादल जो है ये आती है और गठबंधन होता है बीजेपी के साथ और फिर सरकार बनाती है, ठीक है, ये गठबंधन यहाँ पे जीतता है। तो ये था पंजाब। पंजाब में से आपका ये लोंगोवाल समझौता बहुत पूछा जाता है पेपर में और ब्लू स्टार काफ़ी पूछा जाता है, तो ये याद रखना है। अब बात करेंगे नॉर्थ ईस्ट की, जो हमारे पूर्वोत्तर के राज्य हैं। 1980 के दशक में क्षेत्रीय आकांक्षाएं उभर कर सामने आई। सात राज्य होने के कारण, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में सात राज्य हैं आप देखोगे मैप में तो, इसलिए इसको सात बहनें भी कहा जाता है। तो ये सेवन सिस्टर वाला क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत पूछते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इस क्षेत्र की सीमाएं जो है वो चाइना से, म्यांमार से, बांग्लादेश बांग्लादेश से लगती हैं। ये क्षेत्र जो है वो भारत के लिए दक्षिण पूर्व एशिया का प्रवेश द्वार है कि अगर हम दक्षिण पूर्व एशिया की तरफ से जाते हैं तो कहीं ना कहीं इसी क्षेत्र से होके गुजरना पड़ता है, तो उसको एंट्रेंस के रूप में भी देखा जाता है। त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, ठीक है, ये अलग अलग कभी रियासतें हुआ करती थी। आज़ादी के बाद इनको भारतीय संघ में शामिल कर लिया गया था और पूर्वोत्तर राज्य में बड़े स्तर पर राज्य का पुनर्गठन किया गया था, यानी कि राज्य बनाए गए थे। देखो अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास पुरानी NCERT है, ओल्ड NCERT, तो वहाँ पे आप पढ़ोगे तो वहाँ पे लिखा होगा कि नागालैंड 1960 में बना, ठीक है, और नई NCERT है तो उन्नीस लिखा होगा। तो अगर आपने पुरानी NCERT से पढ़ रहे हो तो उसको काट दो, 1960 गलत है, ठीक है, उन्नीस है, तो याद रखना बिल्कुल ये गलत है। तो नागालैंड जो है वो उन्नीस में राज्य बना, इसको एक पूर्ण राज्य बना दिया गया। मेघालय की बात करें, मणिपुर की, त्रिपुरा की बात करें तो ये 1972 में बने, यानी उन्नीस सौ बहत्तर में बने। अगर हम अरुणाचल प्रदेश की बात करें, मिजोरम की बात करें तो 1987 में बने, यानी 1900, आप देखोगे 1960 के बाद से लेके 1990 तक यहाँ पे बड़े लेवल पे राज्य पुनर्गठन हुआ था, नए नए राज्य बनाए गए थे। पूर्वोत्तर राज्य जो है वो भारत के राज्यों का विकास नहीं हो पाया, नॉर्थ ईस्ट के राज्यों का विकास नहीं हो पाया है। जिस तरीके से नॉर्थ इंडिया में विकास दिखता है या साउथ में दिखता है, उतना ज़्यादा नॉर्थ ईस्ट में नहीं मिलता है, ठीक है, इसीलिए ये जो इलाका है ये अलग थलग पड़ा दिखाई देता है।
इस इलाके के अलग थलग पड़ जाने के कारण यहाँ पे विकास नहीं हो पाया। यहाँ की राजनीति भी सीमित रही है। पड़ोसी देशों से आने वाले लोगों के कारण यहाँ की जनसंख्या की जो संरचना है वो बदली है, क्योंकि खासकर बांग्लादेश से जो लोग आके बस गए थे उसकी वजह से भी यहाँ पे जो डेमोग्राफी है वो चेंज हो गई है, ठीक है। ये इलाका जो है ये आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ इलाका है। यहाँ पे तीन मुख्य मुद्दे हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोट कर लो, पेपर में ये बहुत पूछा जाता है कि बताइए जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वहाँ पे तीन प्रमुख समस्या या प्रमुख मुद्दे कौन से हैं। तो पहला मुद्दा है स्वायत्तता की मांग। यहाँ पे स्वायत्तता की मांग बहुत हुई है। अलगाववाद के लिए यहाँ पे आंदोलन चले हैं और बाहरी लोगों का यहाँ पे विरोध हुआ है। तो ये तीन पॉइंट आपको बिल्कुल रट लेने हैं, ठीक है। आगे चलिए स्वायत्तता की मांग को समझते हैं। मणिपुर त्रिपुरा को छोड़ छोड़ के आज़ादी के वक्त पूरा इलाका जो है असम कहलाता था। असम जो है बहुत बड़ा राज्य होता था, इसी में से काट काट कर खूब सारे राज्य बने नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। असम सरकार पे आरोप लगाया जाता था कि असम के जो सरकार है वो गैर असमी, जो वहाँ पे असमी लोग नहीं है, उन पे ज़बरदस्ती असमी भाषा या जो असमी है उसको थोप रही है, जिसका विरोध किया जाता था, ठीक है। इसके विरोध में स्वायत्तता की मांग की गई, यहाँ पे विरोध प्रदर्शन हो गए, दंगे हो गए, लड़ाई झगड़ा हो गया। तो ऐसे में जो बड़ी जनजाति जो समूह थे उनके नेता जो थे वो असम से अलगाव चाहते थे, यानी चाहते थे कि हमारे जनजाति के लिए अलग स्टेट बना दिया जाए, अलग राज्य बना दिया जाए, ठीक है। इसके लिए उन्होंने क्या करा, आंदोलन की। इन लोगों ने ईस्टर्न इंडिया ट्राइबल यूनियन बनाया। ट्राइबल का मतलब यहाँ पे जनजाति से है, ठीक है। यानी कि इन्होंने जो ईस्टर्न इंडिया यानी कि जो पूर्वी इंडिया जो है यहाँ की जो जनजाति है उन्होंने एक यूनियन बना ली जिसको ईस्टर्न इंडिया ट्राइबल यूनियन का नाम दिया गया। बाद में 1960 में ये और बड़े लेवल पे आई और इसका नाम बदल गया, ऑल पार्टी हिल्स के रूप में ये बदल गया। इसने क्या मांग रखी ये समझिए। इसने मांग रखी कि असम से अलग एक जनजातीय राज्य बनाया जाए। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए। इसने मांग रखी कि असम से अलग एक जनजातीय राज्य बनाया जाए, बिल्कुल याद कर लो। और सरकार ने असम को एक ही जगह पे काट कर कई जनजातीय राज्य बना दिए। तो सरकार ने इनकी मांग को माना भी। असम को इन्होंने क्या करा, अलग अलग टुकड़ों में काट के इनके लिए अलग अलग जनजातीय राज्य बना दिया, ठीक है। तो देखिए असम से ही मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश ये सब अलग अलग होकर बनते हैं। आगे देखिए त्रिपुरा और मिजोरम को भी राज्य का दर्जा दिया गया। 1972 तक जो नॉर्थ ईस्ट था इसका पुनर्गठन लगभग लगभग हो चुका था, लेकिन स्वायत्तता की मांग जो थी वो यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई। यहाँ की जो जनजाति है जैसे बोडो हो गई, करबी हो गई, दिमसा हो गई, ये यहाँ की कुछ जनजातीय समुदाय हैं, ये अलग राज्य की मांग कर रहे थे, ठीक है। जनमत तैयार किया गया, लोगों ने संगठन बना लिए, आंदोलन चला दिए गए, विद्रोह होने लगा, लड़ाई झगड़ा होने लगा, ये सब होता गया। अब ऐसे में क्या है, अब सोचो, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, यहाँ समझिए। यहाँ पे केवल एक या दो जनजाति नहीं थी, यहाँ पे दस, पंद्रह, बीस जनजातियाँ हैं। अब आप सोचो कि अगर हर जनजाति की बात सरकार मान ले और राज्य को तोड़ तोड़ कर इनके लिए अलग अलग राज्य बनाते जाएं तो नॉर्थ ईस्ट में कितने सारे टुकड़े हो जाएंगे, सोचिए कितना बुरा हाल हो जाएगा यहाँ पे। तो ऐसे में क्या हुआ, सरकार छोटे छोटे राज्य बनाते अगर चली जाए तो संभव नहीं था सरकार के लिए। तो सरकार ने इन्हें क्या किया, राज्य में रखकर ही स्वायत्तता दे दी कि तुम इसी राज्य में रहो, और कुछ जगह पे दो तीन राज्य बना दिए, लेकिन बोला राज्य में रहो, तुम्हें मतलब जो चाहिए वो मिल जाएगा, ठीक है, राज्य में रहकर ही स्वायत्तता मिल जाएगी। इसके बाद देखो अलगाववादी आंदोलन, अलग देश की मांग से देश की अखंडता को खतरा होता है। अब ऐसे अगर मांग हो, होने लगी और मांगी जाने लगी तो देश की अखंडता को खतरा हो जाएगा, देश टूट जाएगा। तो इस मांग से निपटना जो था वो सरकार के लिए मुश्किल था। नॉर्थ ईस्ट के दो राज्यों में अलगाववाद की मांग ज़्यादा उठी। एक तो था मिजो पर्वतीय क्षेत्र, यहाँ पे क्या था, इसको असम के अंदर एक जिला बना दिया गया था, ठीक है। यहाँ पे मिजो लोग जो थे वो रहते थे। इनका ये मानना था मिजो लोगों का कि जो इनका एरिया है, ठीक है, वो कभी भी ब्रिटिश इंडिया के अधीन नहीं था, यानी कभी भी अंग्रेजों के अधीन नहीं था। ऐसे में इनको क्यों भारत में शामिल कर लिया गया, ये भारत में शामिल नहीं होना चाहते थे, ठीक है। ये कहते थे कि हम तो कभी भी ब्रिटिश इंडिया के हिस्सा ही नहीं थे, तो हम भारत भारत से हमारा कोई लेना देना है नहीं, तो क्यों हमें इसमें शामिल कर लिया गया। तो इस तरीके से इन लोगों ने भी विरोध किया था, ठीक है। फिर क्या होता है 1959 में मिजो जो पर्वतीय इलाका है, यहाँ पे अकाल हो जाता है, अकाल पड़ जाता है, सूखा पड़ जाता है, बुरा हाल हो जाता है। ऐसे में जो असम की सरकार है वो लोगों के लिए अच्छा मैनेजमेंट नहीं कर पाती। तो जब सरकार इनकी समस्या को नहीं सुलझा पाती तो जनता जो थी वो नाराज़ हो जाती है सरकार से, और ये अलगाव की मांग का समर्थन कर देते हैं, यानी कहते हैं कि हमें अलग कर दो। तो मिजो लोगों ने गुस्से में आकर लाल डेंगा, लाल डेंगा इनके नेता थे, इनके नेतृत्व में मिजो नेशनल फ्रंट बनाया, एम एन एफ। पेपर में आता है, बताइए एम एन एफ का पूरा नाम क्या है, तो मिजो नेशनल फ्रंट, ठीक है। तो लाल किसके नेतृत्व में बनाया था, लाल डेंगा के नेतृत्व में। 1966 में मिजो नेशनल फ्रंट ने आज़ादी की मांग कर दी और अभियान छेड़ दिया, हथियार उठा लिया, ठीक है। अब ऐसे में क्या है, ये हथियार उठा चुके थे, फिर भारतीय सेना को आना पड़ा, यानी भारतीय सेना वर्सेज मिजो विद्रोह, इनके बारे में समझते हैं। यहाँ लड़ाई जो है दो दशकों तक चली, लगभग लगभग 20 साल तक लड़ाई चलती रही। मिजो नेशनल फ्रंट ने गुरिल्ला युद्ध किया। अब ये गुरिल्ला युद्ध क्या था होता है ये समझिए। गुरिल्ला युद्ध युद्ध की एक तकनीक होती है, ठीक है, जो कि रसिया वसिया उधर की साइड से आई है। इसमें क्या होता है, इसमें ना युद्ध करने की तकनीक अलग होती है। ये क्या करते हैं, जैसे कि मान लो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ दो तीन, इसे समझना। ये क्या करते हैं, पेड़ों पे चढ़ जाएंगे, छुप के बैठ जाएंगे तीर धनुष लेके, कोई आएगा तो उस पर अचानक से ऊपर से तीर चलाना, तीर बरसाना शुरू कर देंगे, इसे बोलेंगे गुरिल्ला युद्ध। ऊपर बैठे रहेंगे, कोई ऊपर से आ रहा होगा, मतलब नीचे से कोई रास्ते जा रहा होगा, ये पेड़ में छुप के ऊंचाई पे बैठ जाएंगे, तेल गिरा देंगे उसके ऊपर और आग लगा देंगे, उसको जिंदा जला देंगे। या फिर ज़मीन पे गड्ढा खोद देंगे, उसके ऊपर कुछ इस तरीके से घास वास इस तरीके से रख देंगे कि सामने वाले को नहीं पता होगा कि इस जगह पे गड्ढा है, वो आएगा उस पर पैर रखेगा और अंदर गड्ढे में गिर जाएगा। इस तरीके से ये जो तकनीक है इसको गुर्रिला युद्ध कहते हैं। इसमें और भी बहुत सारी तकनीक है, ठीक है, मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल से ही बता रहा हूँ, बहुत तरीके से युद्ध करे जाते हैं इसमें। भारतीय सेना ने कार्रवाई करी, मिजो नेशनल फ्रंट को पाकिस्तान का समर्थन मिल रहा था क्योंकि पाकिस्तान चाह रहा था कि ये टूटे। पूर्वी पाकिस्तान में मिजो विद्रोहियों ने अपना ठिकाने बना लिए। भारतीय सेना की जवाबी कार्रवाई में आम जनता को भी नुकसान हुआ, ठीक है, आम जनता, आम लोगों को भी कई बार जान से हाथ धोना पड़ा, जिससे आम जनता में अलगाव की भावना जो थी वो बहुत मजबूत हो गई। दो दशक तक चले, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे चले आएगा, ठीक है, चले इस संघर्ष में दोनों पक्षों को नुकसान उठाना पड़ा। अंत में क्या हुआ, दोनों ने समझदारी दिखाई, सेना ने भी और मिजो नेशनल फ्रंट ने। इन्होंने समझदारी ये दिखाई कि आपस में बैठकर बातचीत के जरिए समझौता करा। तो फिर लाल डेंगा जो पाकिस्तान में थे वो उनको बुलाया गया भारत, और भारत सरकार और लाल डेंगा के बीच में, यानी लाल डेंगा वर्सेस राहु राजीव गांधी, सॉरी लाल डेंगा वर्सेस राजीव गांधी, इनके बीच में एक समझौता होता है 1986 में। ये एक शांति समझौता था और इसमें क्या होता है, इनकी बात को मान लेते हैं, मिजोरम को पूर्ण राज्य का दर्जा दे देते हैं कि भाई चलिए मिजोरम को हम एक अलग से राज्य बना लेते हैं, ठीक है। और लाल डेंगा जो थे उनको चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है, सीएम बना दिया जाता है। तो इसके बाद मिजो नेशनल फ्रंट ने अपनी जो लड़ाई झगड़े वाली कार्रवाई थी वो बंद कर दी, क्योंकि इनकी बातों को मान लिया सरकार ने। तो इसके बाद तब से मिजोरम जो है वो नॉर्थ ईस्ट का सबसे शांत राज्य है और बहुत ज़्यादा प्रगति कर रहा है, ठीक है। तो ये होता है। तो इस तरीके से मिजोरम की जो समस्या थी वो सरकार ने सुलझा दी। अब बात करते हैं नागालैंड। नागालैंड में देखिए एन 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 सी अंगमी जापू फिजो, इनके नेतृत्व में भारत से अलग होने के लिए नागालैंड ना की मांग के लिए एक आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। एनएनसी भी दो हिस्सों में बट गई थी, एक को एम और एक को के नाम दिया गया था। 2015 में एनएनसी का जो एम गुट है उसने क्या करा, शांति स्थापना के लिए समझौता करा सरकार से। हालांकि नागालैंड की समस्या को आज भी देखें तो पूरी तरीके से सुलझाया नहीं गया है, आज भी विद्रोह रहता है, ठीक है। तो इतना ही आपको याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं बाहरी लोगों के खिलाफ विद्रोह, विरोध। देखिए असम में ना जो बाहर के लोग आके बसे हुए हैं, चाहे वो बांग्लादेशी हों या फिर भारत के किसी अन्य राज्य से आके बसे, इनके खिलाफ लोगों में गुस्सा है, तो इन्होंने बाहरी लोगों का विरोध किया है, ठीक है। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनता है। तो नॉर्थ ईस्ट के बड़े पैमाने पर यहाँ पे आप्रवासी आए हुए हैं, इससे एक समस्या पैदा हो गई। समस्या ये पैदा हुई कि जो स्थानीय जनता है वो इनको बाहरी समझती है और इन इन लोगों के खिलाफ उनके मन में गुस्सा है। इनको लगता है कि ये लोग यहाँ पे आके बस गए, इनके संसाधन का इस्तेमाल कर रहे हैं और कहीं ना कहीं इनको अल्पसंख्यक बन रहे हैं, यानी जो असली लोग हैं वहाँ के वो अल्पसंख्यक हो जाएंगे, बाहर के लोगों की संख्या बढ़ती जाएगी। तो इसीलिए ये क्या करते हैं, इसका विरोध करते हैं। इनको लगता है कि ये लोग इनकी ज़मीन को हथिया लेंगे, इनके रोजगार को हथिया लेंगे, इनकी राजनीति में कहीं ना कहीं एक दबाव समूह के रूप में काम करेंगे। और इसी मुद्दे ने राजनीतिक रंग ले लिया। कई बार यहाँ पे हिंसक घटनाएं हो गई, ठीक है। 1979 से 1985 तक असम में बाहरी लोगों के खिलाफ आंदोलन चला। इसमें क्या था कि बांग्लादेश से जो मुस्लिम लोग आके बस गए, असम में बस गए, ये कहा गया कि इन लोगों को पहचानो और इनको इनके देश भेजो, ठीक है। ये यहाँ के स्थानीय लोग ऐसा मानते हैं। अगर ऐसा नहीं किया गया तो असम के लोग जो हैं वो अल्पसंख्यक हो जाएंगे। इनको ये भी लगता है कि असम में तेल, चाय और कोयले जैसे प्राकृतिक संसाधन है। इसके बाद भी असम और यहाँ के यहाँ पे गरीबी बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्योंकि बाहरी बाहरी लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं, इनको ऐसा लगता है, ठीक है। और ये ये भी कहते हैं कि जो प्राकृतिक संसाधन है उसको बाहर भेजा जा रहा है। तो इसीलिए 1979 में ऑल असम स्टूडेंट यूनियन, जिसको आसू कहा जाता है, इसने विदेशियों के विरोध में एक आंदोलन चला दिया। ये एक छात्र संगठन था, ठीक है, ये कोई राजनीतिक पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं था, इनको लोगों का समर्थन मिला। आंसू ने क्या मांग रखी कि अवैध अप्रवासी और जो बंगाली या फिर जो अन्य जो दबदबे वाले लोग हैं या जो ऐसे लाखों अप्रवासी जिनका नाम मतदाता सूची में डाल दिया गया है, उनके खिलाफ कार्रवाई करो। इनकी ये डिमांड थी, मांग थी, ठीक है। इन्होंने ये डिमांड करी कि 1951 के बाद जो भी लोग असम में आकर बसे हैं उनको पहचानो और असम से बाहर भेजो, ठीक है। इस आंदोलन ने कई तरीकों को आजमाया, असमी जनता के हर तबके का समर्थन इनको मिल गया और कई बार यहाँ पे हिंसक और त्रासद घटनाएं भी हुई थी, बहुत सारे लोगों की जान चली गई, धन संपत्ति का नुकसान हुआ, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, फिर राजीव गांधी आंसू के साथ एक समझौता करता है। आंसू के नेता और राजीव गांधी के बीच में एक समझौता होता है। 1985 में ये समझौता होता है और इसमें यह कहा जाता है जो लोग बांग्लादेश से आकर बसे हैं उनको यहाँ से हम भगा देंगे, यानी उनको इनके देश में भेज देंगे, ठीक है। आंदोलन की कामयाबी के बाद आंसू संगठन जो है ये अस, ये असम गण संग्राम परिषद के साथ मिल जाती है और एक नई राजनीतिक पार्टी बना लेती है, ठीक है। इसका नाम होता है असम गण परिषद और ये इनका सपना है एक स्वर्णिम असम बनाने का, असम को बेहतर बनाने का, ठीक है। तो ये इनका सपना है, तो ये इस तरीके से है। अब इसके बाद आ जाता है एक टॉपिक सिक्किम वाला। सिक्किम में क्या है, देखिए सिक्किम जो है आज़ादी के बाद कहीं ना कहीं भारत की शरणागति प्राप्त थी इसको। सिक्किम जो था वो पूरी तरीके से भारत का अंग नहीं था, ठीक है। इसके अंदर जो था राजा चोग्याल होते थे, इनका शासन होता था। और यहाँ के जो अंदर के जो लोग हैं और अंदर की जो इसके जो कांग्रेस पार्टी है सिक्किम की, वो कहीं ना कहीं भारत के साथ विलय चाहती थी, ठीक है, भारत में जुड़ना चाहती थी।
तो ऐसे में क्या होता है, सिक्किम विधानसभा के लिए पहला लोकतांत्रिक चुनाव होता है 1974 में, 1974 में। इसमें सिक्किम की कांग्रेस जो होती है वो जीत जाती है और ये पार्टी चाहती है कि सिक्किम सिक्किम को भारत में जोड़ दिया जाए, ठीक है। तो सिक्किम विधानसभा ने पहले भारत के सहप्रांत बनने की कोशिश की, बाद में उन्हें लगा नहीं हमें तो पूर्ण पूर्ण रूप से सिक्किम को भारत में जुड़ जाना चाहिए। तो इसके बाद 1975 के अप्रैल में एक प्रस्ताव पारित हुआ कि भारत के साथ सिक्किम को पूरी तरीके से जोड़ देंगे हम, और इस प्रस्ताव के तुरंत बाद जनमत संग्रह कराया गया। तो जनता ने भी कहीं ना कहीं लोगों का साथ दिया, तो जनता भी चाहती थी कि सिक्किम को भारत में जोड़ दिया जाए, लेकिन ठीक है जोड़ दिया गया, भारत का 22वां राज्य भी बना दिया गया, लेकिन जो ये राजा चोग्याल थे, राजा चोग्याल जो थे वो इस फैसले से खुश नहीं थे। उन्होंने क्या करा, उन्होंने ये कहा कि भारत की सरकार जो है वो साजिश रच के बल प्रयोग करके सिक्किम को जबरन अपने में शामिल कर रही है, ठीक है, जो कि गलत है, ऐसा इन, इन्होंने कहा था, सिक्किम के जो राजा चोग्याल थे इनका कहना था, ठीक है। तो ये सिक्किम वाला क्वेश्चन भी हो सकता है आपके पेपर में आ जाए। एक क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत आता है, ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन में आएगा, या तो ये 4 मार्क्स में आएगा या फिर 6 मार्क्स में आएगा। क्वेश्चन ये आता है कि बताइए जो क्षेत्रीय आकांक्षाएं हैं उससे क्या सबक मिला। हमको ये सबक मिला कि क्षेत्रीय आकांक्षाएँ लोकतांत्रिक राजनीति का एक हिस्सा होती है, ठीक है। जैसे कि यूरोप में माना जाता है क्षेत्रीय आकांक्षाएँ बेकार चीज़ है, पर हमारी राजनीति में इसको नहीं माना जाता बेकार, ठीक है, इसको इसका हिस्सा मानते हैं। और इन्होंने ये भी देखा कि क्षेत्रीय आकांक्षा को दबाना नहीं चाहिए, बल्कि लोकतांत्रिक तरीके से बातचीत को सुलझाना चाहिए। जैसे कि मान लो आ, ये जो मिजोरम विजोरम के लिए मांग चल रही थी, ऐसे में सरकार ने उनकी बात को मान लिया और क्या करा, उनके लिए मिजोरम राज्य बना दिया, तो शांति से सुलझ गया मामला, ठीक है। 20 साल तक लड़ाई चली लेकिन बाद में सुलझ गया और सही चल रहा है। अगर सरकार इसको लोकतांत्रिक तरीके से नहीं सुलझाती, बातचीत से नहीं सुलझाती और लड़ाई चलती रहती तो क्या होता, आप समझ रहे हो ना कि लंबे समय तक ये नुकसान दोनों को उठाना पड़ता। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये सबक मिलता है कि क्षेत्रीय आकांक्षा को दबाने की जगह उसको लोकतांत्रिक तरीके से बातचीत से सुलझा लेना चाहिए, ठीक है। और सत्ता की साझेदारी के महत्व को समझना चाहिए, क्षेत्रीय जो असंतुलन है उसको नियंत्रण में रखना चाहिए। इसके बाद गोवा वाला टॉपिक भी आपके पेपर में आता है कभी कभी, ठीक है, ज़्यादा नहीं पूछा जाता पर कभी कभी आ जाता है। तो देखिए गोवा जो है 1947 में भारत में अंग्रेजी साम्राज्य का खात्मा हो जाता है, लेकिन पुर्तगाल के कब्जे में था गोवा, दमन दीव, लेकिन जो पुर्तगाल है वो यहाँ से अपना शासन हटाने से मना कर देता है। फिर 16वीं सदी से ही ये इनका औपनिवेशिक शासन था, ठीक है। इन्होंने क्या करा, यहाँ के लोगों को अधिकारों से वंचित रखा और जबरन इनका धर्म परिवर्तन कराया। आज़ादी के बाद भारत सरकार ने बड़े धैर्यपूर्वक होकर पुर्तगाल को गोवा से अपना शासन हटाने के लिए रजामंद करने की कोशिश की। गोवा में आज़ादी के लिए मजबूत आंदोलन भी चला। इस आंदोलन को महाराष्ट्र के समाजवादी सत्याग्रही ने बल दिया। दिसंबर 1961 में क्या होता है, भारत सरकार ने गोवा को अपन, में अपनी सेना भेज दी और 2 दिन की लड़ाई झगड़ा कार्रवाई चला। उसके बाद क्या होता है, हमारी सेना ने गोवा को आज़ाद करा लिया पुर्तगाल से, ठीक है।
इस तरीके से गोवा, दमन और दीव को केंद्र शासित, संघ शासित प्रदेश बना दिया गया। लेकिन बाद में, ठीक है, शुरू में संघ शासित प्रदेश बना दिया गया, पर बाद में इसको क्या किया गया, 1967 में केंद्र सरकार ने गोवा को विशेष जनमत सर्वेक्षण करवाया यहाँ पे, और उसके बाद 1987 में इसको पूर्ण एक तरह से एक राज्य के रूप में बना दिया गया, कि भारतीय संघ का एक महत्वपूर्ण राज्य बना दिया गया। तो इस तरीके से गोवा जो था कभी संघ शासित प्रदेश होता था, लेकिन बाद में उसको एक अलग राज्य बना दिया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पे अपना जो टॉपिक था वो पूरी तरीके से खत्म हो जाता है और इस चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपके सामने discuss किए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को। जय हिंद, जय भारत।